ये आज मैं आप सभी को लेके चलती हूँ एक बहुत ही अनोखी जगह। अनोखी जगह मतलब नर्सरी की जगह। कौन सी नर्सरी है ये और कैसी दिखती है, ये तो आपको मेरे साथ इस वीडियो में पता चलेगा। फिलहाल तो उसका एक छोटा सा उदाहरण देखो। देखो ये आउटडोर प्लांट कितना ज्यादा सुंदर है। यहाँ पर हम लोग आए हैं एक नर्सरी में पौधे देखने के लिए। ये नर्सरी बहुत ही अच्छी है, इसमें बहुत बड़ी नर्सरी है। सबसे अच्छी बात ये है, इसलिए इस नर्सरी की एंट्रेंस होती है यहाँ से। इस नर्सरी का नाम है Priya Nursery. ये फरीदाबाद के सेक्टर 11 में है। यहाँ से हमने करी थी इसकी एंट्री। एंट्री होते ही यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा सुंदर पौधे हैं यहाँ पे। और सबसे अच्छी बात यह है, इनके पास हर पौधे के कम से कम हंड्रेड पीसेस मिल जाएंगे। इवन एक बार में आपको जितने भी पौधे चाहिए आपको उतने ले सकते हो। और wholesale रेट इनके अलग हैं और Retail रेट इनके अलग हैं। अगर आप बल्क में पौधे लेते हो तो वो आपको wholesale रेट देंगे, और अगर आपको लूज में एक दो पीस चाहिए तो वो Retail रेट देंगे। आपको एक पीस लेना है चाहे एक हज़ार पीस लेना है, आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो। यहाँ से एंट्री करी तो उन्होंने सारे के सारे लाइन वाइज सैंपल लगा रखे थे। इनकी दो तरह से एंट्री होगी और तीन पार्ट्स में ये नर्सरी को डिवाइड किया गया है। एक लाइन में आपको अगर गमले चाहिए तो ये गमले भी रखते हैं, छोटे बड़े हर तरीके के इनके पास गमले मिल जाएंगे। आपको पेड़ चाहिए पेड़ मिल जाएंगे, जैसे ये रोड साइड पे ये वाले बहुत अच्छा प्लांट होता है, ये रखता है, ये मिल जाएंगे आपको। अगर किसी भी तरीके का पौधा चाहिए तो Priya Nursery में मिल जाएगा आपको। यहाँ देख सकते हैं कि इनके पास गमलों में भी बहुत अच्छा स्टॉक है, भले ही आपको सीमेंट के गमले चाहिए चाहे मिट्टी के गमले चाहिए। और बहुत ही अच्छा स्पेस, मतलब मेरा पूरा हाथ इसके अंदर कवर हो रहा था, आप अच्छी तरीके से देख सकते हैं। हर तरीके के इनके पास गमले अवेलेबल थे ऑन the spot, ये नहीं कि ये मंगवा के देंगे, नहीं। और प्रॉपर साइज है, प्रॉपर ड्रेनेज होल है और बहुत ही अच्छी तरीके से आप सभी देख सकते हैं। यहाँ पर हर किस्म का आपको पौधा मिलेगा, बॉन्साई हो, किसी भी तरह का, इंडोर आउटडोर सब कुछ। यहाँ पर छोटे प्लांट्स हैं, यहाँ पे हर तरीके की मनी प्लांट अवेलेबल थी। जैसे इसमें देख सकते हैं ये हल्के हरे पत्ते की मनी प्लांट है, तो पीछे गाढ़े पत्ते की मनी प्लांट है। मनी प्लांट में इनके पास ये वाला सबसे ज़्यादा अच्छा था जिसमें डबल शेड के आते हैं। ये यहाँ पे कैक्टस के कुछ सक्यूलेंट्स थे, वेरिएंट्स थे। यहाँ पे बहुत ही अच्छी अच्छी प्लांट्स की वैरायटी है। ये मनी प्लांट मुझे सबसे ज़्यादा पसंद था और इनके पास सबसे ज़्यादा था ये। इस तरीके से लाइन में आपको जो भी साइज़ चाहिए होगा उस साइज़ का आपको मिल जाएगा प्लांट। इसे क्रिसमस ट्री प्लांट बोलते हैं। सबके साइज वाइज अलग-अलग रेट होते हैं। आपको जोन सा भी साइज चाहिए वो आपको रेट उसके अलग-अलग ही पड़ेगा। इन्होंने बहुत ही प्यार से अपनी नर्सरी को एक अलग ही तरीके से लगा रखा था। हर तरीके के पौधे अलग-अलग, अगर आपको खजूर का पेड़ या नारियल का पेड़ चाहिए आपको सब मिल जाएगा। इस तरफ इनके जड़ प्लांट का सेक्शन था, छोटी बड़ी बोनसाई कटिंग वाली, नॉन कटिंग वाली, हर तरह की जड़ प्लांट इनके पास अवेलेबल थी। मुझे सबसे अच्छा ये पोनीटेल पाम लगा। इनके पास हर साइज़ में पोनीटेल पाम अवेलेबल था। मोस्टली नर्सरी में पोनीटेल पाम नहीं देखने के लिए मिलता है, छोटी नर्सरियों में तो बिल्कुल ही नहीं मिलता, बट ये बहुत बड़ी नर्सरी थी फरीदाबाद के अंदर। अब देख सकते हैं इनके पास जड़ प्लांट्स के भी और मतलब इनके पास हर तरह का पौधा अवेलेबल था ऑन the spot. Even बहुत ही बल्क में चाहिए तो भी ये मंगवा के दे देंगे। हर पौधे का ये आपको नाम भी बताएंगे और अच्छी तरीके से गाइड भी करेंगे कि ये पौधा किस तरीके से आपको बढ़ाना है और किस सीज़न का पौधा है। इसे यहाँ देख सकते हैं। अब हम जा रहे थे इनके अंदर पार्ट बी के अंदर। पार्ट बी के अंदर मतलब ये नर्सरी तीन पार्ट्स में डिवाइड है, दो एंट्री गेट्स के अंदर है और एक इनका मेन अंदर गार्डन के अंदर नर्सरी है। इनके हर तरीके के पूरे अच्छी तरीके से अंदर पूरी फैली हुई नर्सरी और सारे ही पौधे एक अलग तरीके से लगे हुए हैं कि आप आराम से आए और आराम से इन्हें देख लिए। सारे पौधे अलग-अलग लाइन में और अलग-अलग सेट्स में लगे हुए हैं। इस साइड इनकी बास्केट्स थी, ये बास्केट थ्री हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्ट होती है क्योंकि ये छोटी बास्केट है। इन बास्केटों में एक तरफ मनी प्लांट है, देख सकते हैं आपको जिस भी तरह की मनी प्लांट चाहिए आप वो लगवा भी सकते हैं और इन्हें ले भी सकते हैं। यहाँ पे छोटी-छोटी मनी प्लांट भी हैं, बड़ी मनी प्लांट भी हैं, जिस भी तरीके की, बट साइज के अकॉर्डिंग इनके रेट थे। ये छोटी सी मनी प्लांट की बास्केट आपको दिख छोटी रही है बट ये बहुत बड़ी थी, ये थ्री हंड्रेड रुपीज़ की थी। दूसरी साइड जड़ प्लांट लगा रखा था इन्होंने बास्केट्स के अंदर, जैसे कि देख सकते हैं। और ये एक बेल थी, मधुमालती की भी बेल इन्होंने बास्केट के अंदर लगा रखी थी। और कोई भी पौधा अगर आप बास्केट के अंदर चाहें तो वो मिल सकता है। सबसे अच्छी मुझे बास्केट लगी है स्पाइडर प्लांट की, ये बहुत ही सुंदर थी और इन्होंने सारी बास्केट्स में ही स्पाइडर प्लांट रख सकते हैं। आप देखो अगर स्पाइडर प्लांट बास्केट में होता है तो कितना सुंदर लगता है। यहाँ पर इनकी रिली मिली घास थी जिसमें से बहुत ही सुंदर सुंदर छोटे छोटे फ्लावर आ रहे थे, देख सकते हैं। और बास्केट्स ऐसी वैसी बास्केट नहीं थी, बहुत ही अच्छी क्वालिटी की ये बास्केट्स थी। इनमें ड्रेनेज होल भी था और अलग तरीके से यहाँ पर कम से कम इनके पास सौ से ज़्यादा बास्केट ऑन द स्पॉट एकदम रेडी थी। इवन ये बास्केट वाले फ्लावर भी देते हैं, बट सबका साइज के अकॉर्डिंग अलग-अलग प्राइस है। इस तरफ इनके स्पाइडर प्लांट थे, किसी को बास्केट में नहीं चाहिए तो नीचे की तरफ मिल जाएंगे। पीछे रोज थे, ये मोस्टली आपने ऑफिसेस के बाहर देखी होगी, तो इनके पास बल्क में था। इस तरफ इनका क्रिसमस ट्री प्लांट था। फिर थोड़े थोड़े आगे बढ़े तो थोड़े हमें स्नेक प्लांट के कुछ वेरिएंट्स निकले। इसके अंदर आप देख सकते हैं, अगर आप एक ये लेते हैं तो इसके अंदर एक के अंदर कम से कम सात से आठ फ्लावर खिल रहे थे। मैंने जो अपने हाथ में लिया था उसमें दस फ्लावर थे। इवन मैंने पूरे टोटल अपने हाथ से गिने कि इसके अंदर पूरे दस फ्लावर थे। अगर आप एक ये लेके जाते हो तो इससे दस अलग-अलग पौधे बना सकते हो। देख सकते हैं आप कितने अच्छी क्वालिटी का है और मैं कितने आराम से इन्हें गिन पा रही हूँ कि एक के अंदर इसमें ये दस थे। बाकायदा मैंने पूरे गिने, हर किसी में आठ से दस थे, ऐसा नहीं कि किसी में एक दो था। और इनके पास हर चीज़ बल्क में है। ये इनका रिका बाम, मतलब इतनी छोटी सी थैली के अंदर भी इतना अच्छी तरीके से इन्होंने ग्रो कर रखे हैं प्लांट।
इस तरफ आउटडोर इंडोर सेशन था तो क्रूटोन था, इनके पास हर साइज का क्रोटोन अवेलेबल है। इवन आपको बड़ा चाहिए, छोटा चाहिए, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट पत्तियों में इनके पास भी क्रोटोन था, अलग अलग तरीके से। जैसे देख सकते हैं इनकी पत्तियां किसी के चौड़े पत्ते वाली हैं तो किसी के हल्के पत्ते वाली पत्तियां हैं। मतलब पत्तियों में भी साइज आता है, एक बड़ा साइज आता है, एक पतला लंबा आता है। इस तरफ इनका कैक्टस का कलेक्शन तो सबसे अच्छा था सकुलेंट्स के अंदर। सकुलेंट्स का कलेक्शन इनका बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। इनके पास पेड़ भी मिलेंगे, जैसे नीम का पेड़ हो गया, पीपल का पेड़ हो गया, अमरूद का पेड़ हो गया, आपको जिस भी तरीके से चाहिए। यहाँ इनकी मधुमालती रखी हुई थी। यहाँ पे मधुमालती के पास इनके पास सारे रंग थे। इनके पास अभी तो छोटी मधुमालती थी, अगर आपको बड़ी मधुमालती चाहिए तो ये वो भी अरेंज करा देंगे। यहाँ इनके चंपा का सेक्शन रखा हुआ था, अभी तो एक ही चंपा था क्योंकि इनके बाकी सारे चंपा सेल हो चुके थे, तो मैं वो रिकॉर्ड नहीं कर पाई। देख सकते हैं ये वो है जिससे कि इसे लाइन में लगाते हैं, मतलब आपको और आपको एक रोड साइड करना है तो आप ये ग्रास लगा दीजिए और इससे पूरी ही पत्तियां बन जाती हैं। पार्क्स में ये आपने बहुत ज़्यादा देखा होगा। अब हम इनके सकुलेंट्स वाले सेक्शन में आ चुके हैं। इनके पास बहुत ही अच्छे अच्छे सकुलेंट्स थे। यहाँ से हम इनके अंदर वाले गार्डन में गए, मतलब इनके पास पिटोनिया के तो इतने ज़्यादा फ्लावर थे ना, मतलब more than ten thousand flower इनके पास ऑन द स्पॉट पिटोनिया के थे। जैसे आप देख सकते हैं कि पीछे वो थे, मतलब छोटे छोटे से भी बहुत बड़े बड़े। यहाँ पे इनका ये बहुत ही बड़ा प्लांट था, ये एक आंवला का पेड़ है और ये बहुत ही बड़ा है और कहने को ये एक छोटी सी थैली के अंदर लगा हुआ है, ये कोई सी ज़मीन के अंदर नहीं लगा हुआ। छोटी सी थैली के अंदर भी इतना बड़ा इन्होंने अपना आंवला का पेड़ बना रखा है। इस तरफ भी आपको अगर छोटी में चाहिए, बड़ी में चाहिए, गमलों में लगा कर भी देते हैं। कोई भी पौधा अगर आपको चाहिए, अगर आपको थैली में नहीं गमले में चाहिए तो ये गमले में लगा के देंगे, बास्केट में चाहिए बास्केट में लगा के देंगे। आपको जैसे चाहिए आपकी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग ये आपको उस तरीके से सेट करके देंगे। इवन अगर आप पे लगवाया भी नहीं जाता तो भी ये माली भेजेंगे, उससे आप लगवा सकते हैं। देख सकते हैं इनके पास खाद हर तरह की अवेलेबल है। अगर आपको खाली खाद चाहिए तो आप खाली खाद लीजिए, जो भी आपको पसंद है अपनी चॉइस से। इस तरफ इतने सारे पिटोनिया के पौधे थे, स्टार वाले कलर, इतने ज़्यादा कलर अवेलेबल थे ना, मैं तो बस ये रही इतने सारा पिटोनिया। पिटोनिया तो मेरा सबसे फेवरेट है। इस तरफ स्नेक प्लांट थे, स्नेक प्लांट की भी इनके पास अच्छी खासी ग्रोथ वाले स्नेक प्लांट थे, छोटी से लेके बड़ी तक। यहाँ हम चल रहे हैं इनके मेन पार्ट में। मेन पार्ट की शुरुआत होती है यहाँ गेंदे के फूल, जो कि इन्होंने प्लास्टिक बैग में कर रखे हैं। इसे ग्रोइंग बैग कहा जाता है। इनकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी। मैंने एक एक को टच करके देखा, इवन आप जूम करके देख सकते हैं कि ये एक एक अलग अलग बीज से ग्रो ग्रो किए गए हैं। कोई भी नॉर्मल मिट्टी नहीं है, सभी खाद के अंदर लगे हुए हैं ग्रोइंग बैग के अंदर। इसमें गेंदे का फूल उग रहा था, मधुमालती उग रहा था और कहीं कहीं पे इन्होंने ये डहलिया भी लगा रखा है, आप ध्यान से देख सकते हैं। डहलिया के में फूलों में पत्तियाँ नहीं है, फूल नहीं आए, उन्हें थोड़ा सा अभी टाइम लगेगा। इस तरफ रबड़ प्लांट का ये दूसरा वेरिएंट था। रबड़ प्लांट में भी उनके पास कलर थे, सारे डहलिया रखे गए हैं। इसके नीचे प्रोटीन पिटोनिया का सेक्शन है, मतलब डहलिया में भी फूल नहीं आए हैं, बट डहलिया भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। ये सारे पिटोनिया, इनमें इतने सुंदर सुंदर फूल आ रहे थे। मैं देख सकते हैं कि सबसे अच्छी बात, इनके पास क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है। देख लिए ये सारे पिटोनिया और उनके कलर ही लगे हुए हैं, एक एक कलर। आपको अगर स्टार वाला चाहिए, नॉर्मल चाहिए, प्लेन चाहिए, डबल शेड में चाहिए, सिंगल शेड में चाहिए, आपको अपना जो भी पसंदीदा कलर है आप वो ले लीजिए। हर थैली में से पाँच से दस पिटोनिया के फूल निकल रहे थे। दो तीन थैलियों को तो मैंने चेक भी करा। इनका प्राइस ट्वेंटी फाइव रुपीज़ से स्टार्ट था, क्योंकि इनके पास पिटोनिया बहुत ही हेल्दी था और इनके पास स्टार कलर वाला पिटोनिया था। मतलब स्टार कलर वाला पिटोनिया तो बहुत ही रेयर में देखने को मिलता है, मतलब अधिकतर नहीं। तो बस इन देखिए ये स्टार वाला पिटोनिया, ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर होता है। इसे ग्रो भी बहुत ही अच्छी तरीके से करते हैं। देख सकते हैं यहाँ से लेके वहाँ तक इनके सारे पिटोनिया लगे हुए हैं और उसके सारे के सारे कलर्स लगे हुए हैं। मैंने बाकायदा स्टेप्स काउंट किए तो मतलब टेन टू ट्वेल्व स्टेप्स मेरे हुए थे, मेरे लगभग ट्वेल्व स्टेप हुए थे। अगर मैं छोटे लेती हूँ और बड़े स्टेप लेती हूँ तो मेरे टेन स्टेप बढ़ते हैं। तो टेन स्टेप्स तक इन्होंने वहाँ पर सिर्फ पिटोनिया ही लगा रखा है। यहाँ पे पाँच सौ से ज़्यादा पिटोनिया एक ही लाइन के अंदर लगे हुए हैं, जैसा कि देख सकते हैं। कुछ पिटोनिया के अंदर फ्लावरिंग हो रही है, कुछ के अंदर भी होने वाली है, बट सब लाइन से ये खाद भी बनाते हैं। ये बास्केट है, आप भी अगर ऐसी बास्केट बनाना चाहते हैं तो या ऐसी बास्केट बना के भी देते हैं। आप अगर आपको पिटोनिया की बास्केट बनवानी है उसकी बनवाइए, इस फ्लावर की बनानी है इसकी बनाइए, लेटिना की बनवानी है लेटिना की बनवाइए, डहलिया की बनवानी है डहलिया की बनाइए, पिटोनिया की। इस बास्केट का प्राइस सिक्स हंड्रेड रुपीज़ था। अगर आप बल्क में लेते हैं तो उसके लिए आपको ओनर से ही बात करनी पड़ेगी, वो आपको फिर wholesale रेट लगाएंगे। Retail रेट में इस बास्केट का प्राइस सिक्स हंड्रेड रुपीज़ था और ये बास्केट बहुत बड़ी बास्केट थी। ये लाल वाला पिटोनिया तो इतना ज़्यादा सुंदर लग रहा था ना, मैं क्या ही बताऊँ। ये पर्पल वाला पिटोनिया, ये दूसरा लैटिना और ये रेड वाला पिटोनिया, मतलब किसी को अगर आप गिफ्ट दो तो सामने वाला खुश हो जाए। हर तरीके का इनके पास विंटर फ्लावरिंग हो चुकी है, इवन बल्क में विंटर फ्लावर्स अवेलेबल हैं। आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं ये फूल, मतलब देखते के साथ ही मतलब इतना ज़्यादा सुंदर। अगर ये आप किसी को गिफ्ट करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। तो और पूरा प्रॉपर साइज है। पहले ये नॉर्मली इसके अंदर नहीं लगाई गई है, इसके अंदर पहले रूट बास्केट लगाई है, फिर कोकोनट हस्क डाला हुआ है उसके ऊपर, ताकि पानी की अब्जॉर्प्शन रहे, क्योंकि बास्केट हम ऊपर को टांगेंगे तो डेली डेली पानी देने में कन्वीनियंस नहीं होगी। अब हम आ चुके हैं इनके अंदर वाले के अंदर, मतलब ये पार्ट बी, मतलब मैंने पार्ट टू रख रखा है। मैंने बताया था ये तीन पार्ट के अंदर डिवाइड है, ये इनका तीसरा पार्ट है। इसकी शुरुआत होती है इतने प्यारे प्यारे फ्लावर्स के साथ।
जो कि स्टैंड पे लगे हुए हैं। यहाँ स्पाइडर प्लांट है, वहाँ स्नो वाइट है, है और स्नो वाइट का रेड कलर है, वो स्नो वाइट का वाइट है। ये है उनकी अरबी की बेल भी इसे कहते हैं और इंग्लिश में इसका कुछ और नाम है। यहाँ पे गए तो यहाँ पे मनी प्लांट थे, इनके पास नए स्टैंड भी रखे हुए थे। मनी प्लांट बहुत ही ज़्यादा हेल्दी थे और बड़े थे। इस तरफ की साइड इनके सारे गेंदा के फूल रखे हुए थे और गेंदा के फूल बाकायदा पूरे लाइन में और प्रॉपर स्पेस के अंदर थे। मतलब इतनी ज़्यादा बल्क क्वांटिटी में इनके पास अवेलेबल थे, आप देख सकते हैं। ये वाला फ्लावर भी बहुत ज़्यादा सुंदर है, इसमें तीन कलर आते हैं। यहाँ से पूरी की पूरी लाइन गेंदे के फूल की थी। इसके साइड में में अलग अलग तरह के इन्होंने पौधे लगा रखे थे। इसके गेंदे के फूल के आगे हम पहुंच गए जड़ प्लांट पे। जड़ प्लांट का पत्ता बहुत मोटा था। जड़ प्लांट के आगे इन्होंने स्पाइडर प्लांट लगा रखे थे, जिसे आप देख सकते हैं। स्पाइडर प्लांट के आगे इनके तुलसी प्लांट थे। इनके पास हर तरह की तुलसी थी। रामा हो तुलसी हो, श्यामा हो तुलसी हो, पुरानी तुलसी चाहिए, नई तुलसी चाहिए, डार्क शेड की तुलसी चाहिए, बिना बीज की तुलसी चाहिए, लाइट बीज की तुलसी चाहिए, हर तरह की तुलसी इनके पास अवेलेबल थी। इसके आगे मेरा एक और फेवरेट पार्ट आया, जब मैंने देखा तो इनके पास हर तरह की बोनसाई थी। मतलब इतनी ज़्यादा सुंदर। ये पूरी इन्होंने लाइन लगा रखी है, जो कि मैंने अभी आपको लाइन दिखाई। इसके आगे बोनसाई देखिए, ये कितना पुराना बोनसाई है, कम से कम ये सात से आठ साल पुराना बोनसाई है और ये आपस में लिपटे हुए हैं और इतने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं, मैं क्या बताऊं। एक नहीं, इनके पास कम से कम ऐसी पचास बोनसाइज हैं और सारी एकदम इतनी सुंदर लग रही थी। आप अपने इसे नाव वाले पॉट में लगाओ, चाहे किसी में भी लगाओ, इनके पास एक से एक बॉन्साई का कलेक्शन था, उनमें फ्लावरिंग हो रही थी। ये वाली तो आप देखिए, इस तरह की बॉन्साई नॉर्मली छोटी नर्सरी में क्या किसी भी में नहीं मिलेगी और एक से एक इनके पास बॉन्साई थे। ये वाली तो देखो एकदम यूनिक, इसमें इतनी सारी तो लिफ्ट्स आ रही हैं और कुछों में तो फ्लावरिंग हो रही थी बॉन्साई के अंदर। सबसे अच्छी बात तो ये, इवन ये बाकायदा एक एक हाथ ऊंची थी। इसके अंदर तो इतने सुंदर सुंदर फ्लावर खिल रहे हैं बॉन्साई के अंदर, देख सकते हैं। ये छोटे से पॉट के अंदर है, अगर आपके पास बड़ा पॉट है आप उसमें लगाए तो और ज़्यादा अच्छा लगेगा। इस तरफ इनके लेटिना रखे हुए थे सारे के सारे, आप जिसे देख सकते हैं। इस तरफ इस तरफ इनके सारे विंटर फ्लावर्स थे जिनमें फ्लावरिंग फ्लावरिंग होने वाली है, कुछ में फ्लावरिंग हो चुकी थी, देख सकते हैं। ये छोटे छोटे इसमें से फूल आ रहे हैं, एक छोटा फूल है, एक बड़ा फूल है, बाकी सारे इसके सारों में अभी फूल आएंगे धीरे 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 धीरे। बाकी सब में अभी बीज लगे हुए हैं जैसे कि आपको दिख रहा है। इस तरफ इनके पास बहुत ही बल्क में है, अगर आपको एक पीस चाहिए तो ये एक भी दे देंगे और एक हज़ार चाहिए वो भी दे देंगे। इनके पास सबसे अच्छी बात है, इनके पास हर कलर का पौधा है और हर तरह का है। इसके अंदर इनके पास तीन कलर अवेलेबल थे, yellow, red and orange. Yellow वाले की जो नीचे की स्टिक होती है वो येलो होगी, रेड वाले की रेड होगी और ऑरेंज वाले की ऑरेंज होगी।
अगर आप लोग कलर में कंफ्यूज होते हैं तो आप जब वो उसकी जड़ से उगता है तो वहाँ पर उसका कलर चेक कर सकते हैं। मेरे शॉर्ट्स वीडियो में मैंने बताया है कि आप किस तरीके से इनका कलर चेक कर सकते हैं कि ये कौन से कलर का फ्लावर खिलेगा, क्योंकि बिना फ्लावर के खिले हुए I know सबको प्रॉब्लम होती है कि इसमें से कौन सा कलर, एक सस्पेंस सा क्रिएट रहता है जब तक फ्लावर नहीं आता, इसलिए मैंने क्लियर कर दिया है। रेड में से रेड, येलो में से येलो और ऑरेंज में से ऑरेंज आप उसमें देख सकते हैं। ये देखिए इन्होंने क्रिसमस ट्री प्लांट का कितना बड़ा साइज लगा रखा है। यहाँ पर इनके पास हर तरह के थे। ये एक प्यारी सी बच्ची गार्डन में खेल रही थी तो ये आप सभी को हेलो बोल रही है। इसके आगे देख सकते हैं इन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से फ्लावर्स को एडजस्ट कर रखा है कि किसी को भी ढूंढना है तो कोई दिक्कत नहीं हो, कि हर तरीके के सेक्शन अलग-अलग है। हर एक एक तरह का फ्लावर इनके पास अवेलेबल है। बड़ा चाहिए बड़ा, छोटा चाहिए छोटा, हर तरीके का आप लोग देख सकते हैं। मतलब इतनी ज़्यादा बल्क क्वांटिटी में फ्लावर्स इनके पास अवेलेबल है ना यहाँ पर, हद से ज़्यादा, मतलब इतने ज़्यादा फ्लावर अवेलेबल हैं कि आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वीडियो में मैंने बाकायदा हर चीज़ जूम करने की कोशिश करी है। प्लास्टिक का पॉट हो, मिट्टी का पॉट हो, सिमेट्री का पॉट हो, इनके पास सब अवेलेबल है, हर चीज़। ये इनका फ्लावरिंग सेक्शन है, मतलब अंदर पार्ट बी के अंदर एक और पार्ट। ये इनका लाल बादशाह, इतना हेल्दी हेल्दी लाल बादशाह, बहुत ज़्यादा, बट छोटे साइज़ में है, बट धीरे धीरे बड़े साइज़ में हो जाएगा। ये इनका वो आ गया, ये डेंटिस्ट का पौधा है। डेंटिस्ट के पौधे में इनके पास बहुत ही ज़्यादा कलर है, मतलब हद से ज़्यादा कलर है और इतने ज़्यादा मतलब सारे खिल रहे हैं। और ये आ गया हमारा सदाबहार। देखने में नहीं लग रहा ना ये सदाबहार, क्योंकि मोस्टली लोगों ने सदाबहार देखा हुआ है सफ़ेद रंग में या गुलाबी रंग में, बट इनके पास सदाबहार में बहुत सारे रंग थे। हम थोड़े थोड़े आगे चले तो ये इनके लाल बादशाह थे। ये वाला प्लांट बहुत ही अच्छा है। इसकी जब मैं आपको भी देखी, अभी तो ये आपको इस तरीके से दिख रहा है, अभी मैं इसके आगे देखना कि जब इसमें फ्लावर आएंगे, इसके रेड कलर की, पिंक कलर की, ये इसी के फ्लावर हैं, देख सकते हैं ये इसी के फ्लावर हैं और इसमें इतने ज़्यादा अच्छे फ्लावर हो रहे हैं। मोस्टली सब लोग सोचते हैं कि इसमें फ्लावर नहीं आते, देख लिए यहाँ पर ये ऐसा है और यहाँ पर ये ऐसा है। जब इसमें फ्लावर आ जाते हैं तो इतने ज़्यादा सुंदर फ्लावर आते हैं ना कि आप देख सकते हैं। इसमें इतने बड़े पिंक कलर के आए थे। इस तरीके से आप कंपैरिजन कर सकते हैं कि इसी प्लांट में से फ्लावर आए। ये विदाउट फ्लावर प्लांट है और ये फ्लावर प्लांट है। कंपैरिजन आप लोगों के सामने ही है कि अगर आप रिजल्ट पहले देख लेंगे तो आपको मेहनत करने में ज़्यादा मज़ा आएगा कि इतना ज़्यादा सुंदर फूल आएगा इसके अंदर। इसमें तीन कलर इनके पास अवेलेबल थे, पिंक, वाइट एंड रेड, और बल्क में क्वांटिटी अवेलेबल है। इस तरफ हम आ गए तो इसके अंदर एक और शेड भी अवेलेबल है। अगर ये आपके पास को जौन सा आपको शेड चाहिए, ये उस शेड का आपको निकाल के देंगे। इस तरफ थे सारे सदाबहार। सदाबहार के तो इतने ज़्यादा कलर थे ना इनके पास कि देख के मज़ा आ गया।
आप देख सकते हैं इनके पास स्टार वाला सदाबहार भी है, वैसा भी है। ये स्टार वाला सदाबहार है, ये नॉर्मल सदाबहार है। वाइट कलर का, इस कलर का मोस्टली आपने देखा होगा, बट इतने सारे रंग भी सदाबहार के अंदर आते हैं। स्पेशली विंटर के अंदर इतने सारे रंग होते हैं। पूरा ये सीजनेबल प्लांट है। सदाबहार तो आप अगर एक बार लगाते हैं तो वो बार बार चलता है। इस तरफ जब हमने देखा तो इनके डेंटिस्ट के प्लांट्स लगे हुए थे और डेंटिस्ट के प्लांट के अंदर ये वाला कलर तो इतना ज़्यादा अच्छा था, जबकि मेरे खुद के पास है, उसके बावजूद भी इन्हें देख के तो माय गॉड इतने ज़्यादा। इन्होंने यहाँ पे थोड़ा सा खाना रख रखा था ताकि कोई भी कीड़ा प्लांट को ना खाए, उस खाने को खा ले। डेंटिस्ट में इनके पास हर कलर अवेलेबल है, मतलब जो भी आपको कलर चाहिए डेंटिस्ट प्लांट के अंदर वो कलर आपको मिल जाएगा। इवन इनके पास हर एक एक प्लांट के अंदर बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा कलर है, आपको जो कलर चाहिए आप वो कलर ले सकते हैं। इसके आगे बढ़ते हुए हमने देखी ये वाला प्लांट। इस वाले प्लांट में तो इनके पास रेड और ये कलर अवेलेबल था, इवन वाइट भी था, बट इनका सबसे ज़्यादा सेल होता है रेड कलर। और रेड कलर में ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहे थे, जैसा कि आप देख सकते हैं। इनका सबसे ज़्यादा सेल डिमांड में रहता है रेड कलर, और रेड कलर इनके पास क्वांटिटी भी हद से ज़्यादा थी। इस तरफ डेंटिस्ट के ये पे लाइट पिंक वाला और वाइट वाला शेड और उसका रेड कलर का शेड, इस तरीके से पूरा ये नर्सरी का व्यू है। इस साइड फ्लावरिंग साइड, इस तरफ आते हैं थोड़े गेंदे के फूल लगे हुए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसके अंदर डिजाइनिंग घास, ये मतलब बास्केटों में आपको अवेलेबल कर मिल जाती हैं। अगर कुछ भी आपको बास्केट में चाहिए ये आपको बास्केट में लगा के देंगे, इवन आपको पानी डालने का भी तरीका बताएंगे। ये प्लांट भी बहुत ज़्यादा सुंदर है, बट आप इसे बास्केट में नहीं लगाएं तो ज़्यादा अच्छा है। इस तरफ इनका क्लोरस का कलेक्शन था, इनका क्लोरस का कलेक्शन भी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। हर तरह का इनके पास क्लोरस है, और विंटर में तो क्लोरस सबसे ज़्यादा ग्रोथ करता है, सभी को पता है। इस तरफ इनकी मनी प्लांट्स थी। मनी प्लांट्स में भी आपको हर साइज़ की मनी प्लांट मिलेगी। अगर आपको मनी प्लांट बालकनी पूरी कवर करनी है बालकनी से, वो भी स्पाइडर प्लांट से करनी है स्पाइडर प्लांट से, ये सारा इनका क्लोरस का था। स्पाइडर प्लांट के भी इनके पास मतलब छोटे से बड़े तक पूरा बहुत ज़्यादा कलेक्शन है। और स्पाइडर प्लांट को तो आपको पता ही, इतना सा लगा वो इतना बन जाता है। इनका क्लोरस में इनके पास मतलब ऑलमोस्ट सारे कलर अवेलेबल थे, बट इनका रेड और येलो कलर बहुत ही ज़्यादा सेल होता है, क्योंकि वो इतना ज़्यादा क्वांटिटी में अवेलेबल था ना रेड और yellow colour. Mostly selling item है इनका रेड एंड येलो क्लोरस। वो इतना ज़्यादा सुंदर भी लगता है और दूर से ही चमकता है, वो शाइन मारता है, इसलिए इतना ज़्यादा अच्छा क्लोरस लगता है ना कि मैं क्या ही बताऊं। इस तरफ छोटे-छोटे पिटोनिया के पौधे और रखे हुए थे, इसमें भी छोटे-छोटे से आ रहे थे फ्लावर, बट अभी ये थोड़े से बहुत ही छोटे नहीं कह सकती, बट थोड़े अच्छे।
इसकी तो है अलग ही बात, मतलब इतना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। वन वाइट सा छोटा सा डॉट और उस पर रेड कलर की पत्तियां, एक अपने आप में ही एक अनोखा सा प्लांट लग रहा है।
आप जैसे कि देख सकते हैं कि इनके इस वाले प्लांट में इतने ज़्यादा इनके पास फ्लावर हैं और सबसे ज़्यादा रेड वाला ही सेल होता है, इसलिए सबसे ज़्यादा क्वांटिटी इनकी रेड के अंदर है। रेड एंड वाइट इसका कॉम्बिनेशन ही इतना ज़्यादा सुंदर है। इस तरफ इनके बहुत सारे आउटडोर Plants थे जो कि लाइन वाइज लाइन लगे हुए थे। ये वाला प्लांट तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर था और इसमें दो तरह के कलर्स की लिप्स आ रही थी, एक ग्रीन और उसका गोल्डन कलर से बॉर्डर था और ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर थी। आप जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे हर, हर आपको पौधा मिलेगा। आपको इंडोर चाहिए, आउटडोर चाहिए, डिज़ाइनर चाहिए, नॉन डिज़ाइनर चाहिए, मतलब बड़ा छोटा हर साइज में। इसके आगे जब हम गए तो ये वाले फ्लावर में तो इतनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही थी ना, मैं आपको क्या ही बताऊं। और इतनी ज़्यादा अच्छी फ्लावरिंग थी ना इसके अंदर, मतलब कि इनके पास बहुत ज़्यादा कलर थे इस फ्लावर के अंदर। इस फ्लावर में इनके पास येलो था, पर्पल था, ब्लू था, वाइट था, ऑरेंज था, रेड था, मतलब इतने ज़्यादा। इसमें सबसे अच्छी बात ये है कि सबके अंदर फ्लावरिंग हो रही थी और हर किसी के अंदर पाँच से छः फ्लावर आ रहे थे, आप देख सकते हो। और इनका कोई ज़्यादा प्राइस नहीं है, जस्ट थर्टी रुपीज़ के अंदर इतना सुंदर प्लांट देख सकते हैं। मैंने इस पर बहुत ही ज़्यादा जूम इन जूम आउट किया, मुझे सबसे ज़्यादा यही अच्छे लगे। और ये मोर देन 500 इनके पास अवेलेबल थे एट द करंट टाइम पे, मतलब you can imagine that the 500 plants of the current position, मतलब इतना ज़्यादा सुंदर लग रहा था ना, डबल शेड में था। मतलब थोड़ी देर तो मैं इसी के पास बैठी रही क्योंकि इतने ज़्यादा सुंदर थे, हर शेड के अंदर इनके पास थे। आपको जो भी रंग चाहिए आपको वो यहाँ पे मिल सकते हैं, मतलब जो भी आपको कलर चाहिए वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ये वाला मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। इसमें इतने ज़्यादा देख सकते हैं, एक दो नहीं कम से कम 10 से 12 फ्लावर खिल रहे हैं एक के अंदर, अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसके आगे बढ़े तो इसमें तीन कलर थे इस फ्लावर के अंदर, रेड, वाइट, पिंक। और पिंक तो मतलब हर किसी में था, रेड, पिंक, ऑरेंज तो ये बहुत ही कॉमन थे। यहाँ पे इस तरफ से आप आगे जाके देख सकते हैं कि ये प्लांट में भी बहुत अच्छे फ्लावर्स थे। इसके अंदर तीन शेड थे, red, white, orange and pink. इसके शेड्स भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे थे। इसका स्पेशली मैंने एक शॉर्ट वीडियो भी बनाया है इसके कलर्स के ऊपर। इसमें अभी फ्लावरिंग थोड़ी कम हो रही थी क्योंकि धीरे-धीरे होगी। इसके अंदर मतलब इनके पास हर चीज़ के शेड बहुत अच्छे थे। ये थोड़ी इनकी रली मिली घास और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी है इनके पास। अगर आपको एक चाहिए, चाहे एक सौ चाहिए, चाहे एक लाख चाहिए, इनके पास मिल जाएंगे और बहुत ही आराम से। सौ दो सौ प्लांट पे तो ये एक बार में रखते हैं, मतलब एक प्लांट के हंड्रेड पीसेस आराम से इनके पास ऑन द स्पॉट आपको मिल जाएंगे। इवन आप आ, देख सकते हैं, आप एक बार ये नर्सरी को विजिट कीजिएगा तो आपको भी बहुत अच्छी तरह एनालाइज कर सकते हो। इस तरफ इनका मनी प्लांट सेक्शन था, इनके पास हर तरह का मनी प्लांट अवेलेबल है, मतलब पांचों तरह के मनी प्लांट। सबसे ज़्यादा इनका ये वाइट और
मिक्स शेड का मनी प्लांट बिकता है। इस तरफ़ छोटे छोटे फ्लावर्स लगाए जा रहे हैं अभी आगे के लिए इस तरीके से। इस फ्लावर के अंदर भी बहुत ज़्यादा शेड्स थे, देख सकते हैं। मतलब एक एक के अंदर इतने प्यारे प्यारे फूल खिल रहे हैं ना, देखो। और बल्क क्वांटिटी है, आप क्वांटिटी की तो टेंशन नहीं मतलब अगर आपको अपनी पूरी बालकनी रिनोवेट करनी है, पूरी छत पे लगानी है, गार्डन में लगाने हैं, तो आप अगर दस दस पीस भी एक के साथ लेके जाते हैं ना तो भी आप लगा सकते हैं। और कोई इतनी नहीं है प्राइस इनका, अगर आप दस पीस भी लेते हैं तो तीन सौ रुपये के पड़ गए। इतने में तो आजकल बर्गर भी नहीं आता है, अगर ढंग से ले तो एक कॉम्बो भी नहीं आता, जीएसटी लग के बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। इनके पास हर फ्लावर मिलेगा, विंटर हो, नॉन विंटर हो, सीजनेबल हो, नॉन सीजनेबल हो, इंडोर आउटडोर, हर तरीके का फ्लावर। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इनके ब्लू कलर के फ्लावर थे और ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर थे, मतलब एक चीज़ दिखती है। इस तरफ फिर से इनकी तुलसी का सेक्शन आ गया, बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में इनके पास तुलसी भी थी। इनके पास मनी प्लांट का बहुत ही अच्छा सेक्शन था। ये एक और इनका क्लोरस का सेट आ गया है। यहाँ पे क्लोरस मैंने बताया ना, इनका ऑरेंज और येलो सबसे ज़्यादा बिकता है, बट इस वाले में इनका पास ग्रीन भी है। इनके पास है सब कुछ, बट इनका बिकता ऑरेंज और वो रेड वाला शेड ज़्यादा है, मतलब ग्रीन और और रेड शेड का। इन इधर इनके एरिका पाम रखे हुए थे और एरिका पाम की भी आप देख सकते हैं खूब सारी इनके पास क्वांटिटी बल्क में अवेलेबल है। इस तरफ इनकी कुछ लोग क्या करते हैं कि स्टिक के अंदर लेते हैं मनी प्लांट, तो इन्होंने स्टिक के अंदर, बास्केट के अंदर, नॉर्मल हर तरीके से इनके पास मनी प्लांट अवेलेबल है, देख सकते हैं। इवन इन्होंने बेले भी इस तरीके से लगा रखी हैं। ये इनका मनी प्लांट का स्पेशली एक लेफ्ट हैंड साइड पे कॉर्नर है। हर तरीके की बड़ा पत्ते में मनी प्लांट, छोटे पत्ते में पत्ते में मनी प्लांट, हर तरह की इनके पास money plant on the spot available है। ये इनके वेजिटेबल्स वाले प्लांट हैं, किसी में बैंगन खिल रहे हैं, किसी में मिर्ची खिल रही हैं, किसी में टमाटर खिल रहे हैं, तो इनका सीजन भी है, देख सकते हैं। इसमें इतनी बड़ी मिर्च खिल रही है, इसमें छोटी मिर्च खिल रही है, किसी में लाल है, किसी में हरी है, इसमें नन्हे नन्हे से बैंगन है, हर तरह की मतलब वेजिटेबल्स भी इनके पास अवेलेबल है। इसमें बैंगन उग रहा है, नीचे टमाटर है और मतलब एक से एक, और इतनी मोटी मिर्ची हैं, मतलब अधिकतर ये वाला फ्लावर इवन आपके अगर आपको ग्रीनरी की चाहिए तो इस तरह के फ्लावर भी मिल जाएँगे आपको। छोटे फ्लावर चाहिए छोटे मिल जाएँगे, बड़े चाहिए बड़े मिल जाएँगे, गमले के अंदर चाहिए गमले के अंदर मिल जाएँगे, नॉर्मल चाहिए नॉर्मल थैली में मिल जाएँगे। जिस भी तरीके से आपकी डिमांड हो उसी तरीके से ये सप्लाई करते हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से आपको गाइड भी करेंगे। इवन इनके इन पत्तियों के अंदर फ्लावर भी आ रहे हैं, मोस्ट में इसके अंदर नहीं आते बट इनके अंदर आ रहे हैं। इस तरफ इनके ये सर्दियों के फ्लावर एकदम और तैयार है, मतलब इन्होंने हर सेट के अंदर रख रखे हैं और बल्क क्वांटिटी के क्वांटिटी के अंदर इन्होंने रख रखे हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हर में अलग अलग रंग की फ्लावरिंग हो रही है, कहीं वाइट है, कभी रेड है, कभी येलो है, हर किसी को अलग अलग तरीके से, मतलब एक एक फ्लावर इतना फ्रेश है ना। ये एक और स्टार पिटोनिया आ गया इतना सुंदर सा, हर तरीके से। ये वाला फ्लावर भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। इसमें इतने ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही थी ना कुछ फ्लावर्स के अंदर तो मतलब हद से ज़्यादा। आप लोगों को अगर ये विज़िट करनी है तो ये फरीदाबाद के अंदर ये नर्सरी है। फरीदाबाद के अंदर ये सेक्टर 11 के अंदर है ये नर्सरी। ओनर से भी हमने बात करी और वो बाकायदा अपना एड्रेस आपको साथ बताएँगे। आप गूगल भी कर सकते हैं Priya Nursery को फरीदाबाद के अंदर। इनके पास बहुत ही अच्छा कलेक्शन है, सबसे अच्छी बात तो, और बल्क में कलेक्शन है। देख सकते हैं इतने प्लांट तो रखे हुए हैं। यहाँ से हमने पूरा चक्कर लगाया कि पूरी की पूरी नर्सरी कैसी है। अब हम जा रहे हैं सेकुलेंट्स की तरफ, मतलब कि थोड़े थोड़े अलग अलग तरीके के पौधे जो कि आप लोगों ने देखे होंगे, जो गिफ्ट पर्पज से बहुत ज़्यादा चलते हैं। ये हमने किया पार्ट बी अंदर का कवर बहुत ही अच्छी तरीके से। अब मैं एक नर्सरी का पूरा चक्कर लगा रही हूँ जो कि आप मेरे बैकग्राउंड में देख सकते हैं। अब हम जाएंगे इस बीच वाले एरिया के अंदर। अभी तक तो अभी बची है नर्सरी, अभी तो थोड़े से और बची है जो कि है बहुत ही अच्छी। और कुछ भी आपको चाहिए पौधों में तो इनके पास सब कुछ मिलेगा। अब आए हैं हम स्पैचुलेंट्स की तरफ से, मतलब ये वो पौधे होते हैं जो छोटे-छोटे होते हैं और बहुत रेयर होते हैं, जो गिफ्टिंग पर्पज से बहुत ज़्यादा चलते हैं। ये चारों तरफ मैं वहीं उन्हीं के साथ देख सकते हैं, वहीं घूम रही हूँ। एक प्लांट मुझे और दिखा था जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा यूनिक लगा था। आओ चलो मैं आपको पहले वो दिखाती हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे आप ये वाला पौधा भी देखिए, ये वाला पौधा ये नीचे से तो ग्रे कलर का है और ऊपर से ये वाइट कलर का प्लांट था। यहाँ देखिए ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था, मतलब इतना ज़्यादा सुंदर लग रहा है ना ये पौधा, यहाँ पर देख सकते हैं। और ये इतने सारे थे ना, मुझे इसका नाम नहीं पता चला कि वो थोड़े से बिजी थे, वरना मैं इसका नाम बहुत ज़रूर पूछती। अभी इसकी फ्लावरिंग हुई नहीं है इसलिए दिख नहीं रही। और ये इतना ज़्यादा मुझे सुंदर लगा ना, मैंने पहली बार ऐसा पेड़ देखा जिसमें डबल शेड हो रहे थे, मतलब नीचे से बिल्कुल ग्रे कलर का और ऊपर से पूरा वाइट कलर का एकदम। इस तरफ इनके outdoor indoor indoor plants start हो गए थे, जैसे कि देख सकते हैं आप यहाँ पे स्नो वाइट भी थे। हर तरह का इनके पास कलर है, आपको रेड वैलेंटाइन लेना है या फिर कुछ भी तरह का कलर लेना है, सब है। ये एक मनी प्लांट का एक और वेरिएंट है। इनके पास मॉन्स्टेरा की भी बहुत ही अच्छा कलेक्शन था, जैसे कि आप देख सकते हैं। आप धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। ये इनका रेड लिली था, ये बहुत ही हेल्दी था, इसका बीज बहुत ही ज़्यादा सुंदर था। रेड लिली भी था इनके पास, इनके पास वाइट लिली भी था, जैसे कि देख सकते हैं। इनके पास सारे कलर मिलेंगे, सबसे अच्छी बात तो ये है, कोई एक दो कलर नहीं, सारे कलर, मतलब ए टू जेड। आगे हम इस साइड बढ़े, ये जीजी प्लांट इसे कहा जाता है, इसको मतलब जीजी प्लांट भी इसका नाम है। इसको आप अगर मोड़ मोड़ के उगाओ तो भी यहाँ पे एक स्नेल सो रहा था इसके अंदर। इस तरफ इनकी मनी प्लांट्स आ गई हैं, ये सारी की सारी मनी प्लांट देख सकते हैं कि एक पॉट के अंदर कम से कम ये 10 से 12 मनी प्लांट की लीव्स हैं।
ये वाली मनी प्लांट तो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। ये पूरी एक लंबी बेल लगती है, इसमें हल्का वाइट रंग होता है और ग्रीन कलर होता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि स्पाइडर प्लांट, एक और बार स्पाइडर प्लांट तो इनके पास भर भर के हैं, बास्केट्स के अंदर तो स्पाइडर प्लांट बहुत ही ज़्यादा है। इसके आगे हमने देखे एक और नए तरीके का प्लांट। अब इनके पास सब कुछ मिलेगा आपको, जिस भी तरीके का आपको पौधा चाहिए वो यहाँ पर मिल जाएगा। और बहुत ही ज़्यादा दूर नहीं है, बहुत ही पास है। आप दिल्ली एनसीआर में कहीं पर भी हैं तो फरीदाबाद में आके आप ये Priya Nursery को देख सकते हैं। इस तरीके से इन्होंने हैंगिंग में जिस भी बास्केट्स लगा रखी हैं, आप लोग अपने घर में भी लगाएंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेंगी ये बास्केट्स। यहाँ पे ये खाद भी देते हैं, अगर आपको लोगों को खाद खरीदनी है तो वो भी या ये लोग प्रोवाइड करते हैं। ये लोग मिट्टी भी सेल करते हैं जिस भी तरीके की। इसकी जब बेल बनती है तो बहुत ही सुंदर लगती है। ये भी एक बास्केट वाला प्लांट है, इसे हिंदी में अरबी की बेल भी कहते हैं। इस तरफ इनके बहुत ही रेयर प्लांट्स लगे हुए थे सारे के सारे। इनका साइज बहुत ही ज़्यादा छोटा था। इस तरफ से इनके यूनिक प्लांट्स हो गए हैं, इन्हें स्पेशलिस्ट भी कहा जाता है। इसके आगे हमने देखे अलग-अलग तरीके के कैक्टस और थोड़े से यूनिक प्लांट्स। देखिए यहाँ से है इसका ये वाला कैक्टस, ये बहुत ही छोटा साइज है और इनके पास बहुत ही ज़्यादा है, मतलब कैक्टस भी इतने सारा कौन रखता है। और इनका पॉट मुझे बहुत यूनिक लगा, हर कैक्टस का पॉट थोड़ा अलग था, मतलब पूरा सर्कल नहीं था, आधा सा सर्कल था, आप जैसे देख सकते हैं। इसके आगे था हमारा वाइट वाला कैक्टस। ये वाइट वाला कैक्टस भी बहुत ज़्यादा क्यूट था, देख सकते हैं इतना ज़्यादा सुंदर कैक्टस, मतलब कोई देख के कहेगा ये कैक्टस इसमें कांटे लगे हुए हैं। इसके आगे सारे के सारे यूनिक प्लांट्स लगे हुए हैं जैसे कि आप देख सकते हैं। और ये नहीं कि एक के अंदर एक ही है, ये बहुत ही हेल्दी है। इनकी पूरी पन्नी के अंदर भी छेद हुआ पड़ा है, एकदम मेरे हाथ के साइज का था। इन सब का प्राइस 300 से स्टार्ट होता है। ये वाला पौधा मेरे घर पे भी है और इसमें देखो प्रॉपर छेद किए गए हैं ड्रेनेज के लिए। इनकी थोड़ी सी ज़्यादा केयर करनी पड़ती है, बहुत ज़्यादा नहीं कह सकते, बट इन्हें ग्रीन नेट के नीचे रखा जाता है, पानी थोड़ा कम देना पड़ता है, मतलब एक बच्चे से भी ज़्यादा केयर करनी पड़ती है इन प्लांट की, क्योंकि ये मुरझा बहुत जल्दी जाते हैं। क्योंकि मैंने खुद अपने घर में रखे हैं इसलिए मुझे पता है इनकी बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ती है। और जब ये टूटते हैं तो और दुख होता है। इसके अंदर देखिए एक के अंदर तीन फ्लावर, इवन किसी किसी के अंदर तो पाँच पाँच सात सात फ्लावर हैं। और इस वाले की तो क्वालिटी इतनी अच्छी थी, ये एकदम थिक था, मतलब बहुत ही ज़्यादा थिक। इनमें के अंदर मिट्टी थोड़ी सी अलग तरीके की डाली जाती है, इनके अंदर लाल मिट्टी डलती है, नॉर्मल मिट्टी नहीं डलती है, ये प्लांट फिर ग्रो नहीं करेंगे। इसके अंदर देखिए एक के अंदर दो दो तीन तीन चार चार पाँच पाँच फ्लावर्स हैं, आप जरा तरीके से देख सकते हैं। यहाँ पे बहुत ही अच्छे फ्लावर हैं और सारे फ्लावर्स इनके फ्रेश थे, किसी पे भी मिट्टी नहीं लगी थी, किसी पे भी कुछ। सबसे अच्छे लगा मुझे ये, इसके अंदर पचास से ज़्यादा फ्लावर एक साथ उग रहे हैं। अगर आप एक को लेके जाते हैं तो इससे पचास बना सकते हैं। और आपको पता है ये वाले प्लांट सस्ते नहीं आते हैं, आप ट्रेड फेयर में चले जाओ तो इनके अलग ही रेट है। इसका साइज़ बहुत अच्छा था, इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी।
इवन इसकी जो लिव्स थी वो बहुत ज़्यादा थिक थी। कहीं कहीं इसकी लिव्स पतली भी मिल जाती हैं बट वो ज़्यादा सर्वाइव नहीं करता। बट इसकी लिव्स एकदम मोटी मोटी थी और बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी। मतलब मैंने टच किया इसको और कहीं से भी गंदा नहीं, एकदम नीट एंड क्लीन और एकदम साफ, पूरा अच्छी तरीके से साइज आप देख सकते हैं मेरे हाथ से अंदाज़ा लगाकर कि इसका कितनी अच्छा साइज है। मतलब सब साफ एकदम नीट एंड क्लीन और प्रॉपर डिस्टेंस पे ये लगे हुए हैं। ये वाला प्लांट भी यूनिक था, इसकी बॉन्साई बहुत अच्छी बनती है। अगर आप बनाना चाहें तो ये थोड़ा सा बड़ा होता है तो इसे आपस में हल्का हल्का सा अगर आप मोड़ देंगे तो ये आगे चल के बहुत ही ज़्यादा सुंदर होगा। इसके आगे जो प्लांट था इसमें भी एक के अंदर पाँच पाँच छः छः सात सात फ्लावर खिल रहे थे, मतलब एक से आप बहुत ही ज़्यादा बना सकते हैं। इसके आगे गए, ये मेरे लिए एक थोड़ा सा नया प्लांट था जो कि मैंने फर्स्ट टाइम देखा। कोई इसे जीजी कह रहा था, कोई इसे जेर कह रहा था, बट मुझे इसका सही नाम नहीं पता चल पाया। बट ये भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर था। मतलब लुक एट दिस यार, कितना क्यूट प्लांट है ये, एक के अंदर से तीन निकल रही हैं एंड लेयर्स इसकी। और ये वाला प्लांट भी बहुत अच्छा था, इसमें पूरा कमल का फूल खिल रहा था और सबको मैंने टच करके देखा बाकायदा, इतनी मोटी मोटी लेयर थी, सारे फ्रेश प्लांट्स थे इनके पास अवेलेबल, कोई भी नॉर्मल प्लांट नहीं था कि कहीं से ख़राब हो या कोई कीड़ा हो, नहीं, बाकायदा सारे प्लांट्स बहुत ही ज़्यादा फ्रेश थे। आप लोगों को देख सकते हैं, आप इवन विजिट भी कीजिए। ये आ गया हमारा बैम्बू प्लांट जो कि इनके पास दो तरीके से अवेलेबल था, वाटर में भी और सॉइल में भी। ये इनका वाटर वाला था, आपको सॉइल में चाहिए तो ये सॉइल में भी दे देंगे। इसके आगे हमने देखा ये मनी प्लांट, एक और मनी प्लांट। मनी प्लांट तो इनके पास बहुत सारे हैं, अगर आपको मिक्स करवाना है मनी प्लांट तो इनके पास मिक्स वाला भी मिल जाएगा, नॉर्मल वाला चाहिए तो नॉर्मल वाला भी मिल जाएगा। ये प्लांट था इनका जीजी प्लांट, कोई इसे जेड जेड प्लांट भी कहता है, ये भी बहुत ज़्यादा था। आप अब देख सकते हैं यहाँ पे स्पाइडर प्लांट के तो ये लोग दीवाने ही हैं। टेक अ लुक, कितना ज़्यादा स्पाइडर प्लांट है इनके पास, और हर तरीके के, ये नहीं कि छोटा है बड़ा है, नहीं, बाहर भी एक क्लोरस रखा था, अंदर भी एक क्लोरस है, मतलब हर चीज़ की क्वांटिटी आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी मिलेगी। हर तरीके का पौधा आपको यहाँ पे मिल सकता है, बड़े में छोटे में, अच्छी तरीके से आपको पूरी नर्सरी अगर ढंग से देखनी है तो कम से कम एक घंटे का आप टाइम निकाल के आइए। बहुत एक प्यारी नर्सरी है, देख सकते हैं। यहाँ पे हम आ गए थे बाहर प्लांट्स का एक और लुक लेने। इस तरीके से भी सेम प्लांट रखे गए थे, इतने ज़्यादा कलर्स में इन्हें देख सकते हैं आप, इतने ज़्यादा कलर में इनके पास ये प्लांट्स अवेलेबल थे ना, मतलब एक जगह नहीं, चार चार पाँच पाँच जगह यहाँ पे फ्लावर्स रखे गए थे। कहीं लैटिना रखा हुआ था, कहीं डहेलिया रखा हुआ था, कहीं पहलिया रखा हुआ था, कहीं पिटोनिया रखा हुआ था, और इतने ज़्यादा। और विंटर के अंदर तो ये बहुत ही अच्छे हैं। और जब इनमें फ्लावरिंग होती है तो आपको तो पता ही है, अक्टूबर से लेके फरवरी तक जो फ्लावरिंग होती है विंटर फ्लावर्स में, एक के अंदर से दस दस फ्लावर निकलते हैं। ये शेड बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, मतलब पास से आप देखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये थोड़ी सनलाइट की वजह से आपको थोड़ा सा अलग दिख रहा हो।
बहुत ही ज़्यादा सुंदर था। यही यहाँ के ओनर हैं।
ये हमारे सीजनली प्लांट जो हैं, ये जी ट्वेंटी फाइव पे और जैसे सेक्लामेंट वगैरह है, ये तीन सौ के लगभग है जी। बाकी जरेनियम है, सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये प्राइस होता है। बाकी एरिका पाम वगैरह जी ढाई सौ, तीन सौ, पाँच सौ बड़े छोटे का होता है। बाकी पैटरा है जी, पैटरा ढाई सौ, तीन सौ ये होता है। बाकी पंचुटिया वगैरह जी तीन सौ, साढ़े तीन सौ प्राइस के होते हैं। बाकी जो छोटे प्लांट हैं उनका वही जी दर्जन का होता दस रुपये, बारह रुपये। डेलिया वगैरह है, डेढ़ सौ, दो सौ रुपये गमले का होता है, पन्नी का पचास साठ रुपये होता है। Priya Nursery, Faridabad, सेक्टर ग्यारह, दस ग्यारह की डिवाइडिंग, स्पाइस तड़का के सामने जी।